नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि मालाबार विद्रोह, इसका इतिहास क्या है। इसे एक और नाम से भी जाना जाता है, moplah विद्रोह भी इसको कहते हैं। 1921 में हुआ था। इतिहासकार इसको अलग-अलग नजरिए से भी देखते हैं, उनके जो नजरिए हैं हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। और काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल ये इशू भी है, या फिर कहें कि ये विद्रोह भी है, क्योंकि बहुत अलग-अलग मत निकल के आते हैं। कोई इसको ये कहता है कि ये स्वतंत्रता विद्रोह था, स्वतंत्रता के लिए विद्रोह किया गया था ब्रिटिश सरकार के प्रति, या फिर इसे हिंदुओं के प्रति विद्रोह कह सकते हैं, इसका भी इतिहासकार मतलब समर्थन करते हैं। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। पीडीएफ के लिए आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि पीडीएफ कहां मिलेगी। तो पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए चर्चा में क्यों आया है, सबसे पहले तो हम इसको जान लेते हैं कि ये चर्चा में क्यों है। अभी क्या हुआ है कि भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद में जहां 1921 के मालाबार विद्रोह के शहीदों को भारत के स्वतंत्रता सेनानियों की सूची हटा, सूची से हटाने की जो सिफारिश की गई थी, तो इस ICHR ने उस निर्णय को अभी टाल दिया है कि अभी नहीं हटाएंगे। तो यहाँ पर जो स्वतंत्रता सेनानी है, यानी जो मालाबार विद्रोह के अंदर जो यहाँ पर स्वतंत्रता सेनानियों का जो टैग दिया गया है, कहा कि उनके अंदर इन लोगों को हटा दीजिए क्योंकि ये स्वतंत्रता सेनानी नहीं है, क्योंकि इन्होंने हिंदुओं के विरुद्ध एक आ, कह सकते हैं कि विद्रोह किया था, यहाँ पर कत्लेआम किया था हिंदुओं का। तो ये कोई ब्रिटिश के लिए नहीं लड़े थे, ये एक धर्म के आधार पर लड़ाई की गई थी, तो ऐसा बोला गया था। तो ICHR ने कहा है कि अभी हम इसको टाल रहे हैं, अभी जो निर्णय है अभी हम इसको टाल रहे हैं। तो उन्होंने कोई निर्णय नहीं दिया इसके ऊपर। और इसमें कहा गया था कि जो सिफारिश की गई थी, तो सिफारिश में दो नाम सामने आ रहे थे। एक है वरियम कुनु, कुनाथु कुनामद हाजी, काफी लंबा नाम हो गया, और एक है अली मुसलियार। अली मुसलियार, ये दो नाम बड़े ही सामने आ रहे हैं क्योंकि ये विद्रोह से जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस विद्रोह से रिलेटेड जो ये हैं, इन्होंने तो काफी ज्यादा एक एक्टिव रोल या फिर कहें कि एक लीडर के तौर पे ये सामने आए थे इस विद्रोह में। तो इन दोनों को कहा जा रहा है कि ये जो दोनों नाम शामिल हैं आप इनको हटाइए क्योंकि इनको लेकर काफी ज्यादा Controversy हुई है। चलिए थोड़ा सा इतिहास जानते हैं हम। ICHS, ये जो ये आपने पढ़ा ना ICHR यानी Indian Council of Historical Research, ये है क्या, क्यों इसको सिफारिश की गई, एक्चुअल में इसका काम क्या है, तो थोड़ा बहुत इसके बारे में अगर मैं परिचय दूं तो ये एक स्वायत्त यानी ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, आ, मतलब खुद ही अपने आप अपने इंडिपेंडेंट काम करती है ये, जिसकी स्थापना 1972 में की गई थी सोसाइटी सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत इसकी स्थापना की गई थी। ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर ही आती है। इसके काम क्या है, इसके काम है जो हिस्टोरियंस हैं उनको एक साथ लेके आना और उनके जो विचार हैं उनका आदान प्रदान करना, मतलब कि हर कोई हिस्टोरियन जो है वो आएंगे, अपने व्यू, पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे और सामने वाले को समझेंगे, तो इसको प्रोत्साहित करना इसका उद्देश्य रहता है ICHR का, ICHR का। अब यहाँ पर दूसरी बात यह है कि to give a national direction to an objective and scientific writing of history, मतलब यहाँ पर वैज्ञानिक लेखन को राष्ट्रीय दिशा देना इसका एक उद्देश्य यहाँ पर भी है। और प्रमोट करना, एक्सेलरेट करना, कोऑर्डिनेट रिसर्च करना हिस्ट्री के अंदर, और यहाँ पर उसको बहुत ज्यादा प्रसार यानी विस्तार भी करना इसका उद्देश्य रहता है। और साथ ही साथ ये काउंसिल जो है वो प्रोवाइड करती है शोध करने के लिए, यानी रिसर्च करने के लिए सहायता या फेलोशिप, ये चीजें जो है वो प्रोवाइड भी करती हैं। तो ये होगी हमारे सामने ICHR। इसकी स्थापना को लेकर 1972 ध्यान रखना, और किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है ये भी इंपॉर्टेंट है, और क्या-क्या काम करती हैं ये सारे आपके सामने यहाँ पर लिखे हुए हैं। फुल फॉर्म भी इसकी याद रखना, Indian Council of Histaorical Research. अब थोड़ा बहुत हम बैकग्राउंड जान लेते हैं जो ये विद्रोह हुआ है उसके बारे में। देखिए, 16वीं शताब्दी के अंदर पुर्तगाली जो थे वो व्यापार करने के लिए मालाबार तट पर पहुंचे थे और उन्होंने देखा कि वहां पर मपिल्ला, मपिल्ला या moplah, वही एक ही नाम है यहाँ पर, मपिल्ला एक व्यापारिक समुदाय है जब उन्होंने पुर्तगालियों ने देखा। और जो ये मपिल्ला जो समुदाय है वो शहरी केंद्रों में केंद्रित है और स्थानीय हिंदुओं की आबादी से काफी अलग है, क्योंकि ये मुस्लिम थे, ऑब्वियसली इनको अलग ही लगेंगे। हालांकि पुर्तगाली जो थे उन्होंने अपनी जो कमर्शियल पावर है यानी व्यापार करने की नीति है उसमें वृद्धि करनी स्टार्ट कर दी, उसमें इंक्रीज किया, जिससे क्या हुआ, जो मपिल्ला समुदाय है उनको एक तरीके से लगा यार हमारा जो है वो कंपटीशन होने लग गया है, हमारे कोई कंपटीटर आ गए हैं। तो इस करके जो मपिल्ला समुदाय है अपना अपने लिए नए नए आर्थिक अवसरों की तलाश के लिए देश के अंदर ही अंदर के भागों में ये शिफ्टिंग करना स्टार्ट करते हैं, स्थानांतरित होना शुरू कर देते हैं। जब ये स्थानांतरित होते हैं, शिफ्टिंग करते हैं, तो यहाँ पर जो स्थानीय हिंदू होते हैं मालाबार तट के आसपास, तो वहां पर स्थानीय हिंदू की आबादी पुर्तगालियों के बीच अपनी एक धर्म की पहचान बनाने के लिए इनके यहाँ पर टकराव उत्पन्न होना स्टार्ट हो जाता है। ये 16वीं शताब्दी से बात हो रही है यहाँ पर। फिर यहाँ पर क्या होता है, ये जो मपिल्ला या moplah, ये एक्चुअल में नाम कहाँ से है, एक मलयाली भाषी, मलयाली भाषी मुसलमानों को ये नाम दिया गया है, ठीक है, जो कहां पर है, केरल के उत्तर में, केरल के उत्तर के मालाबार तट पर निवास करते हैं। वर्ष 1921 में moplah ने मालाबार के सबसे बड़े और सबसे तेजी से बढ़ते हुए समुदाय का गठन किया था। मालाबार में एक मिलियन की कुल आबादी में moplah जो है वो 32% के दक्षिण मालाबार में केंद्रित थे। क्लियर हुआ यहाँ पर, थोड़ा बहुत आपको हिस्ट्री पता चलेगी moplah ये क्या है। अब यहां पर आते हैं moplah विद्रोह क्या है। देखिए एक्चुअल में यहां पर जो बात बोली गई है कि जो मुस्लिम धर्म गुरु थे उन्होंने बहुत उग्र भाषण दिए थे और वहां पर जो ब्रिटिश विरोधी भावनाओं से प्रेरित होकर जो मप्पिलाज हैं या मपिलाज या moplah जो हैं, आप इनको किसी भी नाम से पुकार सकते हैं, जो मपिलाज हैं ने एक हिंसक विद्रोह रूप ले लिया था। देखिए शुरुआत से ही ये हिंसक ही था, क्योंकि इन्होंने कोई शांति के रूप से यहाँ पर विद्रोह नहीं किया था, हथियार उठा लिए थे इस विद्रोह के अंदर। तो ये एक अशांति के हिंसक विद्रोह था। साथ ही कई हिंसक घटनाओं की सूचनाएं दी गई। ब्रिटिश और हिंदू जमींदारों दोनों के खिलाफ बहुत ज्यादा उनको मारा जा रहा है, ये शिकायतें आएगी। कुछ लोग इसे धार्मिक कट्टरता का मामला बताते हैं कि यहाँ पर धर्म के आधार पर यह विद्रोह किया गया था, हिंदुओं को मारा गया था। वहीं कुछ लोग इसको ब्रिटिश सत्ता के खिलाफ एक संघर्ष का उदाहरण के रूप में देखते हैं। और कुछ लोग कहते हैं जो मालाबार विद्रोह या moplah विद्रोह वो जमींदारों के लिए एक किसान विद्रोह मानते हैं, किसान का विद्रोह भी इसको कहा जाता है। अब यहाँ पर जो था, देखिए कुछ इतिहासकार वैसे यहाँ पर बहस जारी भी है कि इसको किस नाम से पुकारा जाए। यहाँ पर देखिए इस प्रकरण पर व्यापक सहमति से पता चलता है कि यह एक राजनीतिक शक्ति के खिलाफ संघर्ष के रूप में शुरू हुआ था, जिसने बाद में आ, क्या था कि सांप्रदायिक रूप ले लिया था। अब ये यहाँ पर शुरुआत कैसे हुई, अभी आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि एक्चुअल में ये जो विद्रोह होना स्टार्ट हुआ था वो स्टार्ट कहाँ से होता है और ये इतना उग्र कैसे हो गया था और इसने सांप्रदायिक रूप कैसे ले लिया था। देखिए यहाँ पर अधिकांश जमींदार जो थे नंबूदिरी नंबूदिरी ब्राह्मण थे, और जबकि अधिकांश काश्तकार यानी जो कहें कि किराएदार किराएदार जो यानी जो जमीन किसी की ऐसे किस, किसी जमीन पे काम कर रहे हैं, जो किराए पे काम कर रहे हैं एक तरीके से, वो मपिल्ला मुसलमान हुआ करते थे। तो जमीन किसकी थी? ब्राह्मणों की। ये ब्राह्मणों की जमीन कैसे हुई अभी आपको वो भी पता चलेगी। तो यहाँ पर जो थे, जो काम करने वाले थे वो मुसलमान थे बहुत ज्यादा। तो यहाँ पर जो दंगे भड़के इसमें दस हजार से अधिक हिंदुओं की सामूहिक हत्या की गई। इवन ऐसे ही हत्या नहीं की, महिलाओं के साथ बलात्कार हुआ, उनका कन्वर्जन हुआ, 300 मंदिरों को तोड़ा गया, बहुत सारे चीजों को नुकसान पहुंचाया गया, करोड़ों रुपए की संपत्ति लूटी गई, आगजनी की गई, हिंदुओं के घरों को आग लगा दी गई। इस कदर यहां पर एक भयानक दृश्य हमें देखने को मिलता है 1921 के टाइम में। क्लियर यहाँ पे। तो इस तरीके को देखते हुए इसने बाद में सांप्रदायिक रूप ले लिया था। अब यहां पर इसको समर्थन किसने किया था? स्टार्टिंग में तो इसको समर्थन करने वाले में Mahatma Gandhi भी थे। तो Mahatma Gandhi जी ने बाद में जब ये उग्र हुआ तो इससे समर्थन वापस ले लिया, लेकिन उन्होंने कभी इस विद्रोह के खिलाफ कुछ बोला नहीं कि इसमें हिंसा हुई, उसके खिलाफ इन्होंने कुछ भी बयानबाजी नहीं की थी। तो समर्थन में Mahatma Gandhi थे और भी बहुत सारे राष्ट्रवादी नेता भी इसके अंदर इस समर्थन के रूप में आए थे यहाँ पर। और इसका पतन कब हुआ इस विद्रोह का? देखिए 1921 में ब्रिटिश सरकार ने या अंग्रेजों ने क्या किया इस विद्रोह को कुचलने के लिए, गोरखा रेजिमेंट हुआ करती थी, गोरखा रेजिमेंट को बुलाया था, जिसको ये कह सकते हैं कि मालाबार स्पेशल फोर्स का गठन किया गया था, जिसके अंदर गोरखा रेजिडेंट गोरखा रेजिमेंट के ही जवान थे। तो उन्होंने इस विद्रोह को बिल्कुल दबा दिया या कहेंगे खत्म कर दिया था। अब यहाँ पर एक वैगन ट्रेजेडी भी आती है। देखिए नवंबर 1921 में 67 moplah कैदी उस समय मारे गए थे, जब उनको कहाँ से तिरूर, तिरूर से पोदनूर, पोदनूर की केंद्रीय जेल में ले जाया जा रहा था। कैसे? एक बंद माल माल डिब्बे में ले जाया जा रहा था। तो इस माल डिब्बे में क्या हुआ, वो दम घुटने से इनकी मौत होगी और इस घटना को वैगन ट्रेजेडी भी कहा जाता है। अब कारण क्या है, देखिए मैंने आपको कहा ना वो कारण क्या थे, क्यों ये विद्रोह हुआ था, स्टार्टिंग क्या है। देखिए शुरुआत में तो कहा जाता है कि असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन जो थे 1920 में आपको पता है कि असहयोग आंदोलन था, खिलाफत आंदोलन जो खलीफा का पद समाप्त कर दिया उसके खिलाफ जो है वहां पर आंदोलन स्टार्ट हुए थे। तो वहां <clears throat> तो Mahatma Gandhi जी ने सोचा था कि क्यों ना इस खिलाफत, यहाँ पर खिलाफत आंदोलन में आ, में भाग लेकर मुसलमानों को एक लाया जाए, कांग्रेस में वापस मिलाया जाए। तो ये एक तरीके से यहाँ पर Mahatma Gandhi जी ने कोशिश की थी। तो वहां पर आ, कह सकते हैं कि ट्रिगर करने का काम किया था। वैसे ट्रिगर करने का और भी काफी सारे काम थे, जैसे उन्नीस सौ बीस के ही टाइम में जो मालाबार तट है वहां पर एक मस्जिद में ब्रिटिश जो पुलिस थे वो अंदर चली जाती है और कुछ डॉक्यूमेंट लेकर बाहर जाती है। तो एक अफवाह फैलती है कि मस्जिद को तोड़ दिया गया, एक तो ये, और दूसरा कि जो मुस्लिम गुरु थे या फिर मुस्लिम लीडर थे उस वक्त बहुत ज्यादा प्रसिद्ध थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। ये जो दो घटनाएं थी उन्होंने इतना ज्यादा ट्रिगर कर दिया चीजों को कि ये जो विद्रोह है वो बहुत ज्यादा हिंसक हो गया, सांप्रदायिक रूप इसने ले लिया। और साथ ही साथ यहाँ पर एक और रीजन यहाँ पर यह है कि नए काश्तकार कानून, मतलब कि टेनेंसी लॉज यहाँ पर जब इंट्रोड्यूस किए गए। देखिए 1799 के अंदर जब चौथा एंग्लो मैसूर युद्ध हुआ था जिसमें टीपू सुल्तान की डेथ हो गई थी, तो वहां पर मालाबार मद्रास प्रेसिडेंसी के हिस्से के रूप में ब्रिटिश के अधीन ये एरिया चला गया था। अब ब्रिटिश का शासन हो गया था इस एरिया के ऊपर, और अंग्रेजों ने नए कानून वहां पर या फिर टेनेंसी कानून जो है वहां पर पेश किए थे, जो जमींदार पक्ष में थे, यानी जो यहाँ पर जमींदारों के हिस्से में आते थे, फेवर किया करते थे जमींदारों को। और यहाँ किसानों के लिए आ, काफी ज्यादा टैक्स लगा दिया गया था कि इनसे और ज्यादा पैसा वसूलना है, एक तरीके से शोषणकारी व्यवस्था थी। और जो यहाँ पर जमींदार थे वो ब्राह्मण थे यहाँ पर, ठीक है, नमूदारी, जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर ब्राह्मणों के हिस्से में ये फेवर, ये जो काम किया गया था उनके हिस्से में किया गया था और उनको एक तरीके से मालिकाना हक दे दिया गया था। ये कानून लेकर आए थे अंग्रेज। अब यहाँ पर जो मुस्लिम जो थे, क्योंकि वो उस जमीन पे काम किया करते थे, तो उनको ये लगा कि यार अगर यहाँ पर ये कानून आया ये तो हमारी जमीन हमसे छीन लेंगे या फिर हमें बेरोजगार कर देंगे, हमसे जमीन हमसे छीनी जाएगी, तो ये डर उनके अंदर फैलना शुरू हुआ। तो इन्होंने यहाँ पर विद्रोह करना इधर से शुरू किया था। शुरुआत में समर्थन मैंने कहा ना कांग्रेस ने दिया, Mahatma Gandhi जी यहाँ पर समर्थन के रूप में सामने आए, और भी बारे काफी सारे लीडर जो थे वो यहाँ पर सामने आए थे। और जब ये सांप्रदायिक हो भी गया था तो भी काफी सारे लीडर्स जो थे वो कांग्रेस की, लेकिन कांग्रेस ने कभी इसे ऑफिशियली तौर पे कहा नहीं, लेकिन बहुत सारे लीडर ऐसे थे जिन्होंने इस विद्रोह को समर्थन भी दिया था जब ये सांप्रदायिक भी हो गया था। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये मालाबार विद्रोह या मोपला विद्रोह आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और पीडीएफ के लिए आप लोगों को ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि आपको कहां मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं वीडियो को और चैनल को भी, क्योंकि इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching.